हेलो फूडीज़, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Foodie's Food पे। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी गाजर की बर्फ़ी। ये 10 से 15 दिन आराम से चल जाती हैं सर्दियों में और इन्हें बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। घर में ही जो चीज़ें होती हैं उपलब्ध उसी से ये आराम से बन जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती हैं, एकदम से सॉफ्ट होती हैं। देखिए तो फ्रेंड्स, यही रेसिपी आज हम बनाने वाले हैं। चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे एक किलो गाजर को मैंने अच्छे से धो के छील के कस लिया है और कुकर में स्लो गैस पे दो सीटी इन्हें लगवा लूँगी। तो यहाँ पे आप आधा किलो के करीब लगभग 400-500 ग्राम ले लेंगे खोवा, या तो आप घर पे बना लीजिए या मार्केट से ले लीजिए, उसे क्रम्बल कर लीजिए या फिर आप कस के रख लीजिए। तो ये देखिए दो सीटियों के बाद हमारी जो गाजर तैयार है एकदम से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब इन्हें किसी बड़े बर्तन में, कढ़ाई वगैरह में हम निकाल लेंगे। तो ये कढ़ाई में मैंने इसे निकाल लिया है। यहाँ पे इसमें पकाएंगे तो क्या है, इसका जो पानी वगैरह होगा वो जल्दी से सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये सारी प्रोसेस अगर आप फॉलो करेंगे तो ये हमारी गाजर की बर्फ़ी बहुत ही जल्दी बन जाएंगी। और स्लो टू मीडियम गैस पे इसे हम पका लेंगे। इसमें जो एक्स्ट्रा पानी रह गया है उसे हमने सुखा लेना है। तो देखिए एकदम से सॉफ्ट हो चुकी हैं, बस इनका पानी हमें सुखाना है और आगे की प्रोसेस हम इसी में करते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ली है एक कप मलाई। इससे क्या है, हमारी घी की बचत हो जाएगी थोड़ी सी, वरना इसमें हमें घी डालना पड़ेगा ज़्यादा। तो इसे पका लेंगे। ये मलाई थोड़ा सा जो है दूध रिलीज़ करती है, इसमें दूध होता है, तो ये हम थोड़ा सा ड्राई हो जाने देंगे। और गैस हमें तेज़ नहीं करनी है, स्लो टू मीडियम गैस पे ही लगातार चलाते हुए इसे हम पका लेंगे। तो यहाँ पे एक कप मैंने डाल दिया है चीनी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी बहुत कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पे चीनी थोड़ा पानी रिलीज़ करेगी तो इसे थोड़ा सा हमें ड्राई कर लेना है अच्छे से। जो गैस है वो हमें स्लो टू मीडियम ही रखनी है। लगातार चलाते हुए इसे पका लेंगे, नीचे से चलाते रहना है ताकि ये लगे ना थोड़ा भी। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं डाल दूँगी दो कप के करीब, यानी कि चार सौ साढ़े चार सौ ग्राम के करीब मैंने इसमें मावा डाल दिया है। थोड़ा सा मैं बचा लूँगी पीछे के लिए, उसे मैं क्रम्बल करके लास्ट में डालूँगी। उनका जो बाइट होता है काफ़ी अच्छा आता है और काफ़ी टेस्टी लगता है। तो देखिए यहाँ पे चीनी और जो हमारा मावा है वो एकदम से अच्छे से हमारी गाजर में मिक्स हो चुका है और इसे हम लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे या स्लो फ्लेम पे आप पका लें। तो फ्रेंड्स देखिए काफ़ी सारा पानी छोड़ रहा है और यहाँ पे इसमें बुलबुले भी उठ रहे हैं। तो लगातार इसे हमें ड्राई कर लेना है चलाते हुए इस तरीके से। देखिए काफ़ी ड्राई हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे एक भर के पूरी चम्मच देसी घी। इससे एक तो ये बुलबुले थोड़े से कम हो जाएंगे और दूसरा इसमें एक बहुत ही अच्छी शाइन आ जाएगी, एक ऑथेंटिक सा इसमें टेस्ट और फ्लेवर आ जाएगा। तो टोटल दो चम्मच के करीब इसमें घी डलता है। एक मैंने अब डाल लिया है, एक मैं डालूंगी लास्ट में।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने काजू डाल दिए हैं, आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो थोड़ा सा आप क्रश करके कूट के थोड़ा सा आप इसमें डाल दीजिए, इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है हमारी गाजर की बर्फ़ी में। और गाजर की बर्फ़ी में फ्रेंड्स मावा थोड़ा सा ज़्यादा पड़ता है, इसीलिए मैंने 400-500 ग्राम के करीब इसमें मावा लिया है, क्योंकि मावा से ही इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत लंबे समय तक ये चल जाती है। तो यहाँ पे एक टेबल स्पून और मैंने भर के डाल दिया इसमें देसी घी। तो यहाँ पे लगभग ये हमारा बर्फ़ी का मिक्सचर तैयार है। इसे थोड़ी देर हमें और पका लेना है, थोड़ा सा और ड्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो बचा हुआ मावा था 500 ग्राम में से वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। अभी एकदम से तैयार है और ये जो मावा के चंक्स हैं लास्ट में हम डालते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी आते हैं बर्फ़ी में। और इसे लगातार इस तरीके से चलाते हुए और थोड़ी देर पका लेंगे। और अब ये तैयार है तो इसे ग्रीस की हुई किसी ट्रे में, किसी मोल्ड में, किसी प्लेट में आप डाल दें और फैला दें अच्छे से। मोटाई आप अपने हिसाब से रखें जितनी आपको पसंद हो और इसे अच्छे से बराबर बराबर फैला दें, इवनली फैला दें। तो फ्रेंड्स मैंने इसे अच्छे से स्प्रेड कर दिया है, अच्छे से फैला दिया है। अब जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको इसमें पसंद हो वो इस पर आप लगा लें, गार्निश कर लें और हल्का सा दबा दें। मैंने काजू और पिस्ता इसमें डाल दिए हैं। तो बर्फ़ी की शेप में मैंने इन्हें काट लिया। जो आपको शेप पसंद हो वैसे आप इसे काट सकते हैं। थोड़ा सा ड्राई हो जाने दें तब इसकी शेप आप काटें। और शेप काटने के बाद आप एक से दो घंटे आप इसे ऐसे ही छोड़ दें तो उससे क्या होगा, ये अच्छे से टाइट हो जाएगी, सेट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर आपने गाजर की बर्फ़ी का जो मिक्सचर है अच्छे से उसे गाढ़ा करके जमाया है तो लगभग दो घंटे में ये अच्छे से सेट हो जाती हैं, अच्छे से टाइट हो जाती हैं और डीमोल्ड होने के लिए तैयार हो जाती हैं। यहाँ पे जो कट के निशान मैंने पहले लगाए थे इसे थोड़ा गाढ़ा होने के बाद तो उनको थोड़ा सा मैंने और गहरा कर लिया है और आराम से इन्हें निकाल लेंगे। ये आराम से डीमोल्ड हो जाती हैं, बिल्कुल तैयार हैं। तो ट्रे को आप अच्छे से ग्रीस करेंगे तो बहुत ही आराम से डीमोल्ड हो जाती हैं। अगर नहीं होती हैं तो आप ट्रे को हल्का सा आग पे गर्म कर लीजिए तो बहुत ही ईजिली निकल जाएँगी। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, एकदम से सॉफ्ट हमारी मार्केट जैसी बिल्कुल हलवाई जैसी गाजर की बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। क्योंकि इनमें मावा जो है बहुत ज़्यादा पड़ता है तो इससे ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती हैं। और फ्रेंड्स लगभग 10 से 15 दिन तक आप इन्हें रूम टेम्परेचर पे स्टोर करके रख सकते हैं। गाजर के हलवे से थोड़ी ज़्यादा चलती हैं और देखिए एकदम से सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुई हैं।
तो फ्रेंड्स आपने देखा है कितनी आसानी से तैयार हो जाती हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और लगभग 10 से 15 दिन रूम टेम्परेचर पे आराम से आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और ऐसी ही अलग अलग सी रेसिपीज़ लगातार देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली हर अगली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। ओके फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। बाय।